त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है और त्योहारों की खुशियों में चार चाँद लगाने के लिए सुपर कोचिंग इस 6, 7 और 8 नवंबर को लेकर आया है ऑफर्स का महोत्सव सेल, जहाँ आपको मिलेंगे exclusive discount and offers on all super coaching. तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इन शानदार ऑफर्स और डिस्काउंट का लाभ उठाइए।
Hello everyone, welcome to Testbook SuperCoaching Banking channel. कैसे हैं सब लोग? स्वागत है आप सभी स्टूडेंट्स का आज के एक स्पेशल सेशन में, स्पेशल वीडियो लेक्चर में। आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये डिस्कशन देख रहे हैं, सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं रिगार्डिंग SBI Clerk या SBI जूनियर एग्जीक्यूटिव जिसको हम कहते हैं, जूनियर एसोसिएट जिसको हम कहते हैं, तो उस एग्ज़ाम के बारे में कि अभी SBI PO का एग्ज़ाम प्री तो हो गया, उसके बाद SBI Clerk का नोटिफिकेशन आएगा या नहीं आएगा इस ईयर, इसके बारे में बहुत सारी चर्चाएँ हैं, बहुत सारे डिस्कशंस चल रहे हैं बहुत सारे अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर। तो उससे रिलेटेड एक अपडेट बोल दीजिए या उससे रिलेटेड ये एक वीडियो हम कर रहे हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे regarding this whole scenario with SBI Clerk 2023। तो बात करते हैं इस एग्ज़ाम की। जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि ये एग्ज़ाम जो है क्लरिकल लेवल की एग्ज़ाम होती है और ये एग्ज़ाम 2023 में इसका नोटिफिकेशन आएगा या नहीं आएगा, इसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो अभी तक जितने भी सोर्सेस से हमने बातचीत की, अभी तक जितने भी चीज़ें हमने देखी, स्टडी की, उनसे एक बात पता चलती है कि इस साल एग्ज़ाम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। यस, तो इस इस बार एग्ज़ाम जो है वो आपका आएगा और इसका नोटिफिकेशन का जो डेट है, एग्जैक्टली कौन से दिन ये नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, आ, इसके बारे में अभी तक श्योरिटी नहीं है, लेकिन प्रोबेबली अगले हफ्ते के अंदर अंदर, मतलब ये हफ्ता ख़त्म होते होते नोटिफिकेशन आने की संभावनाएं हैं, है ना। अभी आप आज आज तारीख हमारी अगर आप देखें, आज सिक्स्थ नवंबर है, आज मंडे है, सिक्स नवंबर है और इस इसी वीक मतलब अराउंड 12 नवंबर के पहले, यानी कि दिवाली के पहले ये नोटिफिकेशन आने के चांसेस हैं, है ना। मोस्ट प्रोबेबली थर्सडे फ्राइडे तक भी आ सकता है ये नोटिफिकेशन इस हफ्ते में। अगर बाय चांस किसी रीज़न से डिले हो गया तो दिवाली के बाद, नवंबर के बाद भी आ सकता है, लेकिन नवंबर के पहले, before November, before twelfth of November ये नोटिफिकेशन आने की संभावनाएँ हैं। तो अगर आप बैंक एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो SBI PO appear कर चुके हैं, तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप SBI क्लरिकल की भी तैयारी साथ-साथ कंटिन्यू रखिए, शुरू रखिए, क्योंकि एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जब आता है उसके जस्ट 40 दिनों बाद आपकी प्री एग्ज़ाम होगी, 40-45 दिन के अंदर अंदर आपकी प्री एग्ज़ाम होगी, तो अलग से सेपरेटली प्रिपरेशन के लिए टाइम नहीं मिलेगा। तो अभी आप अगर प्रिपरेशन के जोन में हैं, प्रिपरेशन के इसमें आ चुके हैं तो उसको कंटिन्यू करिए। और जो नए स्टूडेंट्स हैं जो अभी अभी स्टार्ट करेंगे प्रिपरेशन कि सर वेट करते हैं नोटिफिकेशन आने का और उसके बाद हम प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, इस एटीट्यूड से अगर आप जाएंगे तो शायद दिक्कत होगी, बहुत मुश्किल होगी, because there is very very less amount of time, period of time जो आप बोल सकते हैं कि इस एग्जाम की नोटिफिकेशन डेट में और प्रीलिम्स की एग्जाम में। इसके बाद एक दूसरा सवाल आता है, अभी एग्जाम के पैटर्न के बारे में तो सबको पता है कि प्री होती है, मेंस होती है, है ना। क्लरिकल लेवल की एग्जाम है तो इंटरव्यू तो नहीं होगा, लेकिन प्री और मेंस ये दो आपके स्टेज स्टेजेस रहेंगे। लेकिन एक दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि सर वैकेंसीज कितनी आ सकती है, टोटल वैकेंसीज की एक्सपेक्टेड वैकेंसीज कितनी है। तो बहुत सारी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व होती है, बहुत सारा डेटा उसमें इन्वॉल्व होता है, लेकिन हमारा अंदाज़ा है अराउंड सिक्स टू सेवन थाउजेंड के आसपास, सिक्स टू सेवन थाउजेंड के आसपास वैकेंसीज आपकी होनी चाहिए इस साल। और ये बस एक टेंटेटिव नंबर है, इससे थोड़ा आगे पीछे भी हो सकता है, लेकिन सिक्स टू सेवन थाउजेंड के रेंज में ये वैकेंसीज इस बार हो सकती है। तो काफ़ी अच्छी खासी नंबर में वैकेंसीज आएंगी। और आपकी जो, जैसे मैंने कहा कि आपका जो नोटिफिकेशन डेट है उस डेट के फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर आपकी प्री एग्जाम होती है। मतलब अगर मान लेते हैं कि अगर बारह नवंबर के आसपास अगर नोटिफिकेशन आ जाता है तो दिसंबर लास्ट वीक तक आपका प्री एग्जाम होने की संभावनाएं हैं। दिसंबर लास्ट वीक तक आपकी प्री एग्जाम होने की संभावनाएं हैं। तो टेक्निकली नवंबर का आधा महीना और दिसंबर का पूरा महीना, इतना ही टाइम हमारे पास बचता है हमारी प्रिपरेशन के लिए। और ये एक ऐसी एग्ज़ाम है जहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं जो बाकी जॉब कर रहे हैं बाकी एग्जाम्स में एज अ क्लर्क, वो भी SBI Clerk की एग्जामिनेशन को अप्लाई करते हैं, क्योंकि एक प्रेस्टिजियस बैंक है, इंडिया की सबसे बड़ी बैंक है, और वहाँ पर अगर आपको जॉब मिलती है तो एक बहुत ही अलग फीलिंग होती है उस, उस बात की। That is why there are many many students who will be preparing for this exam once the notification drops in, and that is why you will have to be a cut above the rest. थोड़ा सा आपको अपने प्रिपरेशन को बूस्ट करना पड़ेगा, आपकी प्रिपरेशन को और अच्छे से स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत कम समय बचेगा आपके लिए एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो इसी प्रिपरेशन के बारे में या इसी प्रिपरेशन को लेके अगर मैं बात करूं तो आपके लिए एक डिस्काउंट ऑफर भी चल रहा है Testbook सुपर कोचिंग की तरफ से, ऑफर का महोत्सव सेल। ये सिक्स, सेवेंथ और एट्थ नवंबर ये तीन दिन सेल चलेगा। और अगर आप यहाँ देखें बैंक सुपर पैक जो है इसमें आप एनरोल कर लीजिए, क्योंकि आपको सारी चीज़ें एक जगह पर मिल जाएंगी आपके पूरे प्रिपरेशन के लिए। इसमें पास प्रो का भी सब्सक्रिप्शन है जहां पर आपको ढेर सारे मॉक टेस्ट मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड लेक्चर्स, सब कुछ आपको एक जगह पर मिलता है। और ये बैंक सुपर पैक में आप एनरोल कर लीजिए, इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए अवेलेबल की गई है।
इसके अलावा आप ये कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, K A U S T U B H, ये मेरा कूपन कोड है, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अप्लाई कूपन वाला जो ऑप्शन आता है वहाँ पर आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट्स इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, SBI Clerk की तैयारी करेंगे, तो नोटिफिकेशन का वेट ना करें, आए आ ही जाएगा। एक हफ्ते के अंदर अंदर एक्सपेक्टेड है नोटिफिकेशन आना, ट्वेल्थ नवंबर के पहले ही आएगा। अगर बाई चांस बाद में भी आता है तो भी नोटिफिकेशन आने की बहुत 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 संभावनाएं हैं। एग्जाम होगा SBI Clerk का, तो आप अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट करिए, किसी भी चीज़ का वेट ना करते हुए प्रिपरेशन को अच्छे से स्टार्ट करिए। मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश सभी सब्जेक्ट्स का अच्छे से आपको प्रिपरेशन यहाँ पर शुरू करना है, ठीक है। सो आई होप आज का ये सेशन, आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा, बेनिफिशियल लगा। और टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं आप मेरे साथ, ये मेरा टेलीग्राम आईडी है at the rate Kaustubh sir underscore Testbook, या फिर क्यू आर कोड से स्कैन करके जुड़ सकते हो। यहाँ पर सारे पी डी एफ्स और यूट्यूब क्लासेस के लिंक्स आपको मिल जाएंगे। बैंकिंग के सारे लेक्चर्स हमारे चलते हैं यूट्यूब के हमारे चैनल पर, सभी मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश के सभी सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स चलते हैं। इंग्लिश की अगर मैं बात करूँ तो मेरा सेशन दोपहर को बारह बजे होता है इसी चैनल पर, मंडे टू फ्राइडे। सो उस सेशन में भी आप रेगुलरली आके अपने इंग्लिश प्रिपरेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में यहीं पर रुकते हैं। That is all from our side for today. Thank you so much all of you for watching this session and watching this video. Video अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा एंड अपनी बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन को स्टार्ट कीजिए। Bye bye guys, take care, have a good day.